अगर आप सरकारी नौकरी की चाह रखते हैं और सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे हैं तो आपके लिए darsh news के इस खास सेगमेंट में हम खुशखबरी लेकर आए हैं। Bihar ग्रामीण कार्य विभाग में दो हज़ार दो सौ इकसठ नए पदों पर बहाली होगी। दरअसल ग्रामीण सड़कों की गुणवत्ता और उन्हें बेहतर करने के लिए ग्रामीण विभाग का नए सिरे से पुनर्गठन किया गया है। पहले इसके तहत अब तक विभाग में बासठ सौ चौवालीस यानी छः हज़ार दो सौ चौवालीस पद थे। इसमें दो हज़ार दो सौ इकसठ नए पदों का सृजन किया गया है। अब विभाग में आठ हज़ार छः सौ तिरासी पद हो गए हैं। पुनर्गठन से संबंधित विभागीय संकल्प जारी किया गया है। बहाली की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। सरकार ने तय किया है कि ग्रामीण सड़कों का निर्माण और मरम्मत विभागीय स्तर पर होगा। इसके लिए सरकार के शीर्ष स्तर पर कई बार बैठकें भी की जा चुकी हैं। इसी के आलोक में विभाग ने सभी पदों का नए सिरे से गठन किया है। विभाग में अभी अभियंता प्रमुख के एक पद हैं। पुनर्गठन के बाद ये दो पद हो गए हैं। विभाग के अधीन अभी चार जोन हैं, जिसके मुखिया मुख्य अभियंता होते हैं। विभाग ने जोन की संख्या में भी वृद्धि करते हुए आठ करने का निर्णय लिया है। अब तक विभाग के अधीन 20 सर्किल कार्यरत हैं। इसकी भी संख्या में दो की वृद्धि की गई है। अधीक्षण अभियंता इसके प्रमुख होते हैं, जबकि सामान्य कार्य प्रमंडल की तर्ज पर 108 गुण नियंत्रण प्रयोगशाला प्रमंडल होगा, जिसकी जिम्मेदारी सहायक अभियंताओं को दी गई है। ये होंगे पद। विभाग में लिपिक की संख्या अभी चार सौ चौरानवे है। इसमें 425 का इजाफा करते हुए 919 कर दिया गया है। शोध सहायक 26 के बदले 128 होंगे। प्रयोगशाला सहायक के 42, अमीन की संख्या में निन्यानवे की वृद्धि हुई है। मुख्य अभियंता के चार के बदले आठ पद होंगे, जबकि अधीक्षण अभियंताओं की संख्या 30 से 40 हो जाएगी। कार्यपालक अभियंताओं की संख्या 177 से एक सौ छियानवे कर दी गई है। सहायक अभियंताओं की संख्या अभी 775 है। इसमें 108 की वृद्धि करते हुए आठ सौ तिरासी कर दिया गया है। बढ़े हुए पद वाले सहायक अभियंताओं को ही गुणवत्ता की विशेष जिम्मेवारी दी जाएगी। कनीय अभियंता के पद एक हज़ार तीन सौ छियानवे ही रहेंगे, इसमें कोई इजाफा नहीं हुआ है। पथ कार्य प्रभारी का नया पद सृजन किया गया है। इसके तहत एक हज़ार उनहत्तर पथ कार्य प्रभारी की बहाली होगी। इसी तरह परिचारी के पद में तीन सौ बयासी की वृद्धि की गई है। सृजित पदों में निम्नवर्गीय पदों को सीधी भर्ती से भरा जाएगा, जबकि सहायक अभियंता से ऊपर वाले पदों को प्रमोशन से भरा जा सकता है। कुछ पदों को संविदा से भी भरने की योजना है। आपको बता दें कि बिहार में एक लाख ग्यारह हजार छह सौ छब्बीस किलोमीटर ग्रामीण सड़कें हैं। इन सड़कों का निर्माण मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना, ग्रामीण टोला संपर्क निश्चय योजना और प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत इसका समय-समय पर निर्माण व मरम्मत होता है। ग्रामीण सड़कों के निर्माण व मरम्मत के दौरान गुणवत्ता को लेकर अक्सर सवाल उठते रहते हैं, इसीलिए हर प्रमंडल में गुणवत्ता कोषांग के तहत इंजीनियरों को तैनात किया जाएगा, जो सड़कों के निर्माण या मरम्मत की निगरानी करेंगे। इस निगरानी को टीयर टू का दर्जा दिया गया है। विस्तृत जानकारी के लिए आधिकारिक website R W D Bihar dot G O V dot in पर जाएं। darsh news के इस खास सेगमेंट में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। देखते रहें darsh news.